थोड़ा सा पानी छिड़क दे यहाँ, ढोल दे यहाँ, आपके हर काम बनने लगेंगे। मान सम्मान प्रतिष्ठा बिन मांगे ही मिलने लगेगी। ऐसा उपाय आज की वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। Hi everyone, my name is doctor Uma Shree. मेरे चैनल में हमेशा आपका स्वागत होता है। आज भी आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? हालचाल बता बताते रहा कीजिए, अच्छा लगता है जानकर। मेरे जो सब्सक्राइबर हैं सब सदा खुशहाल ज़िंदगी बसर करते रहें। मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा उनके लिए यही होती है। आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल डॉक्टर उमाश्री को सब्सक्राइब करिए, बेल बटन दबाइए और ऑल पर क्लिक करिए। इसी तरह की बेहतरीन जानकारी भविष्य में आपको मिलती रहेगी और आपको लाभ की प्राप्ति होती रहेगी। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। मित्रों, जो पानी है ये जीवन है, जल ही जीवन है ऐसा कहा गया है। और जीवन सूर्य भी है, क्योंकि सूर्य से सत्ता है, सृष्टि है, आत्मसम्मान है, नेतृत्व क्षमता है और राजा राजा तुल्य वैभव है। तो सूर्य जिसका मजबूत होता है उसको ये सभी सुख बिन मांगे ही मिलते हैं। जन्म कुंडली में अगर एक नंबर के साथ सूर्य है, पाँच नंबर के साथ सूर्य है, तो अच्छी पोजीशन कही जा जा सकती है। केंद्र त्रिकोण में अगर सूर्य अवस्थित है तो भी ये स्थिति उत्पन्न होती है। ऐसे जातक नमक नहीं खाते हैं, नमक ज़्यादा नहीं खाते हैं, मतलब कम नमक खाते हैं और उनका सूर्य बहुत बढ़िया होता है। जो लोग नमक ज़्यादा खाते हैं, ये ये पहचान है उनकी कि उनका सूर्य कुंडली में कहीं ना कहीं बिगड़ा हुआ है। तो नमक कम खाएं जिससे सूर्य अच्छा हो और मान सम्मान प्रतिष्ठा आपको मिल सके। लेकिन ज, जो सूर्य देव का जो जल अर्पित किए करा जाता है उसका विधान मैं आपको बता रही हूँ। ढोल दें इस जगह जगह जल और आपका सम्मान दिनों दिन बढ़ने लगेगा। मैं बात कर रही हूँ सूर्य देव को जल अर्पित करने की। सूर्य देव को जो जल अर्पित कर किया जाता है उसमें कुछ सामग्री डाली जाती है और वो सामग्री अगर एक बड़े बर्तन में आप रखते हैं और एक लोटा नहीं कई लोटे ढोलते हैं सूर्य देव के आगे, तो आपका मान सम्मान प्रतिष्ठा दिनों दिन बढ़ते हैं और आपको हर कहीं सम्मान मिलता है। जो चीज़ आप चाहते हैं वो बिन मांगे ही आपको मिल जाती है। ऐसा प्रताप होता है सूर्यदेव की सत्ता का और सूर्यदेव से शासित मानव का। जिनका सिंह लग्न होता है वो लोग मान प्रतिष्ठा सम्मान पा सकते हैं, लेकिन उनका अगर सूर्य सात नंबर के साथ है तो उनको हर कोई कोसता है, हर कोई उनको इनको निंदा करता है। तो उनको चाहिए कि सूर्य का व्रत करें, रविवार का व्रत करें और नमक का कम सेवन करें, इससे उनको बहुत फ़ायदा मिल सकता है। हालांकि सूर्य सभी के लिए अच्छा होना ज़रूरी है और सूर्य जिनकी कुंडली में अच्छा होता है उनको मान प्रतिष्ठा बिन मांगे ही मिलती है। तो सूर्य को अच्छा करने के लिए रविवार का व्रत कोई भी कर सकता है और सूर्य जो होता है राजनीति का भी कारक है तो नेतृत्व क्षमता ऐसे लोगों की अद्भुत होती है जो सूर्य से शासित हैं। तो सूर्य देव को जल अर्पित अवश्य करें, तांबे के लोटे में जल अर्पित करें। तांबे के लोटे में थोड़ा सा गुड़ भी डाल सकते हैं, लाल चंदन डाल सकते हैं, लाल पुष्प डाल सकते हैं, कुछ भी ऐसे पदार्थ डालें, जैसे काली मिर्च भी डाली जाती है, पर वो अलग प्रयोजन के लिए डाली जाती है। काली मिर्च भी आप डाल सकते हैं। ऐसा करने से आपका ट्रांसफ़र मन चाही जगह हो सकता है। तो सूर्य को जो जिसने मना लिया वो राजसी वैभव जीवन में अवश्य प्राप्त करता है और राजसी सुख अवश्य प्राप्त करता है। वो स्वाभिमानी होता है और आत्मविश्वासी भी बहुत ज़्यादा होता है। एक अंक का जो व्यक्ति होता है उनको सूर्य से संबंधित सारे काम करने चाहिए जो सूर्य देव उनसे उनसे प्रसन्न हो सके और उनका आशीर्वाद दे सके। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके अवश्य बताना। वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो लाइक करना और शेयर करना और मुझे बताना कि मैं किस तरह की वीडियो आपके लिए बनाऊं जिससे आपको लाभ मिल सके। तो आज का वीडियो मैं समाप्त करती हूँ। प्यारे मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद।